सो व्हाट्सअप गाइस, तो इस वाले वीडियो को आप लोग स्किप मत कीजिएगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपका भाई ये बताने वाला है कि कैसे आप लोग wink app को सही तरीके से यूज करेंगे, जिसके अंदर आपका भाई क्या बताएगा ना कि कैसे आप अपने नॉर्मल वीडियो को 4K HD ultra quality में कैसे कन्वर्ट करेंगे और wink app में आप ब्लर इफेक्ट की कैसे वीडियो को एडिट करेंगे। साथ ही आपका भाई ये बताएगा कि कैसे आप अपने फेस पे ना मेकअप को ऐड करेंगे, फेस को स्मूथ कैसे करेंगे, बैकग्राउंड को कलर ग्रेडिंग कैसे करेंगे, एवरीथिंग जानकारी आपका भाई बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाला है। तो इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा, 110% मैं लिख के देता हूं कि wink app आप ऐसे चुटकियों में यूज कर लेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
सो व्हाट्सअप गाइज, अगर आप लोग को wink app यूज नहीं करना आता तो इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा। तो wink app यूज करने से पहले आप लोग सिंपल से सुपर वीपीएन ऐप को यहाँ से ओपन करना होगा और कर लेने के बाद कुछ इस टाइप के इंटरफेस आप लोग के सामने देखने को मिलेगा। तो मैक्स और इसकी कंट्री को आप लोग जो लोकेशन होता है ना इसे सिंगापुर रख लीजिएगा और रख लेने के बाद यहाँ से बैक आके और सिंपल से आप लोग कनेक्ट के आइकन पे क्लिक करके अपने वीपीएन को कनेक्ट कर लीजिएगा, तभी आप wink app को यूज कर पाएंगे अच्छे तरीके से। और जैसे ही आप लोग कनेक्ट के आइकन पे क्लिक कीजिएगा तो आपका वीपीएन यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो सिंपल से अब यहाँ से हम लोग का मेन काम स्टार्ट होता है। तो यहाँ से आप लोग वीडियो को अच्छे तरीके से देखिएगा। तो सबसे पहले आप लोग को wink app को यहाँ से ओपन करना होगा और जैसे ही आप लोग ओपन कीजिएगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिलेगा और आपका भाई एक एक स्टेप बहुत ही सिंपल तरीके से समझाने वाला है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और इसी वीडियो के अंदर आप ब्लर इफेक्ट wink app में कैसे एडिट करेंगे ब्लर इफेक्ट वाली वीडियो, तो वो भी आपको भाई बताएगा। साथ ही आपको भाई फुल एचडी में आप अपने वीडियो को कैसे कन्वर्ट करेंगे 4K में, ये भी आपका भाई बताएगा। कंप्लीट नॉलेज देने वाला है, तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पे स्टार्ट वाले ऑप्शंस पे एक बारी ऐसे टैप करेंगे। टैप कर लेने के बाद यहाँ पे आप लोग वीडियो वाले सेक्शन में आइएगा और किसी भी एक वीडियो को आप अपने सेलेक्ट कर लीजिएगा। कर लेने के बाद सिंपल से नीचे साइड में स्टार्ट वाले ऑप्शंस पे एक बारी ऐसे टैप करना होगा और टैप कर लेने के बाद कुछ इस टाइप की इंटरफेस आप लोग के सामने देखने को मिल जाएगा। आपका वीडियो wink app के टाइमलाइन पे आ जाएगा और इसी वीडियो को मैं आप लोग को एडिट करके बताऊंगा। और यहाँ पे जो भी सारे टूल्स है ना, सारे टूल्स के बारे में भी आपका भाई बताने वाला अच्छे तरीके से, तो वीडियो में आप लोग बने रहिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं ना, एक टेम्पलेट का ऑप्शन मिलेगा। तो टेम्पलेट का काम ये होता है ना कि जस्ट वन क्लिक में आप अपनी वीडियो को एडिट कर लेंगे टेम्पलेट का यूज करके। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला, यहाँ पे जब भी आप किसी भी को सिलेक्ट करेंगे तो ये प्रोसेसिंग यहाँ पे लेगा। तो यहाँ पे अभी 12% 16% हो जाएगा, जब ये 100 हो जाएगा तब ये कंप्लीट हो जाएगा।
तो फटाफट से आप यहाँ से मैं कट कर देता हूँ। आप जो भी यहाँ पे टेम्पलेट आप लोग को पसंद आता है यहाँ से इजीली आप लोग यूज कर सकते हैं। फिलहाल मैं आप लोग को केवल बताऊंगा, यूज करना नहीं बताऊंगा। और 4K quality में कैसे आप अपने वीडियो को बनाएंगे ये भी आपको भाई बताने वाला है, तो वीडियो को अच्छी तरीके से आप लोग देखिएगा। तो सिंपल से यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, राइट वाले आइकन पे टैप कर देंगे। टैप कर लेने के बाद इसके बगल में एक ऑटो का ऑप्शन मिलेगा, तो ऑटो वाले पे अगर आप लोग क्लिक कर देते हैं तो जस्ट वन क्लिक में आप अपनी वीडियो को यहाँ से एडिट कर सकते हैं। किसी पे भी, जैसे कि मुझे ये वाला पसंद आ रहा है तो इस पर आप लोग वन बारी एक बारी ऐसे टैप कर दीजिएगा, जस्ट ये ऑटोमेटिक आपकी पूरी वीडियो को यहाँ पे देख सकते हैं ना एडिट कर देगा। तो यहाँ से आफ्टर बिफोर भी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे कम ज़्यादा भी इसी की जो ओपेसिटी है इसे कम ज़्यादा भी आप लोग यहाँ से कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फिफ्टी परसेंट करके और राइट वाले आइकन पे टैप कर दूंगा। Then tap कर लेने के बाद इसके बगल में एक रिटच का ऑप्शन मिलेगा। तो रिटच का काम ये होता है ना कि यहाँ पे आपको जो भी ये देख सकते हैं आँख को यहाँ पे आप छोटा बड़ा भी यहाँ से कर सकते हैं। जो भी यहाँ पे क्लियरिटी है क्लियरिटी को भी बढ़ा सकते हैं। जो भी यहाँ से आप चेंजेस करना चाहते हैं इजीली यहाँ से कर सकते हैं फटाफट से। फिलहाल मैं आप लोग के साथ बस बता रहा हूँ कि आप लोग को कैसे करना, आप लोग यहाँ से जो भी आपको नीड है यहाँ से इजीली आप लोग कर सकते हैं। तो सिंपल से मैं यहाँ पे राइट वाले आइकन पे टैप कर दूंगा। टैप कर लेने के बाद इसके बगल में ना एक फेस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे जिस भी टाइप में आप अपने फेस को करना चाहते हैं इजीली यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे कोई भी नीड नहीं है तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर दूंगा। Then इसके बगल में आप लोग को एक मेकअप का ऑप्शन मिलेगा। मेकअप का काम ये होता है ना कि जो भी यहाँ पे आपको फेस को स्मूथ करना, मेकअप वाला जो भी सामग्री होता है यहाँ पे आप लोग को मिल जाएगा। देख सकते हैं जस्ट वन क्लिक में आप अपनी पूरी फेस को मेकअप में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल आप यहाँ से अपने फेस को मेकअप में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सिंपल से मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर दूंगा। Then इसके बगल में एक बॉडी का ऑप्शन मिलेगा। बॉडी का काम ये होता है कि आप अपने पूरे बॉडी को यहाँ से एडिट कर सकते हैं इजीली। तो मैं फिलहाल एडिट नहीं करने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पे कट क्लिक कर देता हूँ। Then इसके बगल में एक हेयर का ऑप्शन मिलेगा। हेयर वाले ऑप्शन में आप अपने हेयर को यहाँ जस्ट वन क्लिक में भी कलर कर सकते हैं। तो ये भी बहुत ही अच्छा टूल्स है, यहाँ से आप अपने हेयर को कलर भी कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं नहीं करने वाला हूँ, यहाँ पे मैं कट क्लिक कर दूंगा। Then इसके बगल में यहाँ पे रिसाइज का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं अपने पूरे फेस को यहाँ पे आप लोग रिसाइज कर सकते हैं बहुत ही ईजी स्टेप में। तो फिलहाल आपका भाई केवल बता रहा है, आप लोग इसे यूज भी कर सकते हैं। तो वह यहाँ पे कट क्लिक कर देता हूँ। Then इसके साम इसके बगल में आप लोग को बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे क्या स्मूथ, यहाँ से आप अपने ऑटो पे यहाँ पे कर सकते हैं या मैनुअल भी आप लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑटो से आप लोग अपने फेस को भी स्मूथ कर सकते हैं। तो मैं करके और राइट क्लिक कर दूंगा। Then इसके बाद गाइस यहाँ पे आप लोग फील लाइट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, स्किन, आई, जो देख सकते हैं तीथ, बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। इन सारे का यूज करके आप एक प्रोफेशनल वीडियो को एडिट कर सकते हैं। तो ये था हम लोग का रिटच वाले में इतना सारा ऑप्शन। लेकिन यहाँ पे आपका भाई ना कलर ग्रेडिंग कैसे करेंगे और सारी चीज़ें मतलब स्काई स्काई वगैरह कुछ भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए इसके बगल में एक एडिट का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आप लोग एक बार ऐसे टाइप कीजिएगा। टाइप कर लेने के बाद इसके अंदर आप लोग को देख सकते हैं यहाँ पे टेम्पलेट भी मिल जाएगा, फिल्टर भी यहाँ पे बहुत सारे फिल्टर्स मिल जाएंगे, इनका भी आप लोग यूज कर सकते हैं फिलहाल। तो यहाँ पे सिंपल से क्या करेंगे, इसके बाद एडजस्ट मिलेगा। एडजस्ट में भी देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे टूल्स हैं, यहाँ पे लाइट बढ़ा सकते हैं, brightness, saturation, sharpen, S S L भी मिल जाएगा। यहाँ से कलर सेलेक्ट करके आप सिंपल से देख सकते हैं यहाँ पे बैकग्राउंड की कलर भी आप लोग ईजिली चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे। लेकिन कमाल का बात यह है ना कि सिंपल से आप लोग क्या कीजिएगा, यहाँ से राइट क्लिक कीजिएगा और राइट क्लिक कर लेने के बाद थोड़ा सा ऐसे आगे आइएगा तो ब्लर इफेक्ट आप अपने वीडियो के अंदर कैसे ऐड करेंगे ये आपका भाई बताता है। तो उसके लिए इफेक्ट के आइकन पे टैप कीजिएगा, थोड़ा सा आप लोग वेट कीजिएगा। यहाँ पे सर्कल जूम का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आप लोग टैप करके और राइट क्लिक कर दीजिएगा। Then यहाँ से आप लोग इजीली ना अपने वीडियो के अंदर देख सकते हैं ब्लर इफेक्ट को ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अब wink app में ना ब्लर इफेक्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो सिंपल से आप लोग यहाँ से राइट क्लिक कर दीजिएगा और जो भी काम था आपका भाई सारे टूल्स को इजी तरीके से समझा दिया है। तो 4K HD quality में अपनी वीडियो को कन्वर्ट करने के लिए सिंपल से आप लोग को पता है क्या करना होगा, वीडियो को यहाँ से आप लोग को सेव कर लेना होगा। सेव कर लीजिएगा, फिलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ और इसे मैं यहाँ पे बैक पे क्लिक कर देता हूँ। Then यहाँ से आप लोग को अगेन बैक आना होगा। अपनी वीडियो को 4K quality में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे क्वालिटी रेजुलेशन पे आप लोग को टैप करना होगा। ट्राई now पे आप लोग क्लिक कर दीजिएगा, गैलरी से वीडियो को ले लीजिएगा। लेने के बाद सिंपल से ना थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग वेट कीजिएगा, जब ये 100% हो जाएगा तो आपका video 4K HD quality में यहाँ पे ये कन्वर्ट कर देगा बहुत ही आसान तरीके से। तो थोड़ा सा आप लोग वेट कीजिएगा। Then यहाँ से आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो आपका वीडियो यहाँ पे फुल एचडी में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे आफ्टर बिफोर आप लोग देख सकते हैं। तो सिंपल से मैं यहाँ पे सेव वाले आइकन पे क्लिक कर देता हूँ। अगर आपको और ज़्यादा एचडी चाहिए तो अगेन इसी वीडियो को सेम प्रोसेस से आप लोग एडिट कर लीजिएगा, आपका वीडियो अगेन जो है ना फुल एचडी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्रॉस क्लिक कर देता हूँ, अगेन यहाँ से बैक आ जाता हूँ और नीचे आप लोग देख सकते हैं ये जो भी टूल्स है ना वहाँ पे मैंने आप लोग को समझा दिया, तो इजीली इन टूल्स का आप लोग यूज भी कर सकते हैं फटाफट से। तो I hope guys आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching guys.